हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है टारगेट विथ सर क्लास में। ठीक है, मैं इस क्लास में आपके लिए top twenty UPSSSC ANM DSSSB ANM Bihar ANM मुख्य सेवा, ठीक है, आदि एग्जामों की जो लोग भी तैयार कर रहे हैं, जैसे कि राजस्थान एएनएम हो गया, ठीक है, ऐसे एग्जामों के आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड हम उस एग्जाम से रिलेटेड, ठीक है, तीस प्रश्नों को लेकर आया हूँ, सॉरी बीस प्रश्नों को लेकर आया हूँ जो कि आपकी एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट रहेंगे। ठीक है, आज की इस क्लास में हम लोग देखेंगे, ठीक है, मानव रोग से रिलेटेड बीस प्रश्नों को जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे और सिलेक्टेड क्वेश्चन होंगे। ठीक है, जो लोग भी, ठीक है, क्लास में पहली बार जुड़े हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन प्रेस करेंगे ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन डेली आपको मिल सके। और जो लोग भी हमारा Telegram channel target with sir नहीं ज्वाइन किए अभी तक, तो फटाफट से आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर लेंगे। ठीक है, और इस वीडियो को दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। इस क्लास को जितने भी आपके पास स्टडी रिलेटेड ग्रुप हैं उसमें ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। ठीक है, और देरी ना करते हुए चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन होगा, देखेंगे पहला क्वेश्चन, आंखों के दोष के आधार पर अदूरदर्शिता क्या है? ठीक है, आंखों के दोष पे, दोष के आधार पर अदूरदर्शिता क्या है? तो ऑप्शन ए होगा प्रगाढ़ बेहोशी दीर्घ दृष्टि दोष, ऑप्शन सी होगा निकट दृष्टि दोष, या ऑप्शन डी होगा दृष्टि वैषम्य। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ध्यान रखेंगे, ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, यानी कि निकट दृष्टि दोष। ठीक है, तो यहाँ पे बात हुआ है निकट दृष्टि दोष का, तो निकट दृष्टि दोष के बारे में, ठीक है, निकट दृष्टि दोष में निकट की वस्तुएं तो स्पष्ट रूप से दिखाई देती हैं, लेकिन दूर की वस्तुएं स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देती हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दूसरा नंबर क्वेश्चन होगा, बताएंगे सभी लोग निम्नलिखित में से कौन सा एक अभाव से होने वाला रोग है? ठीक है, बताइए अभाव से रोने वा, होने वाला रोग कौन सा है? ठीक है, बताएंगे दमा, पीलिया, स्कर्वी या कैंसर। ठीक है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सभी लोग एक बार जल्दी से बताएंगे निम्नलिखित में से कौन सा एक अभाव से होने वाला रोग है। तो फटाफट से आंसर कर दीजिए आप लोग। और जो लोग भी आप वीडियो को, ठीक है, रिकॉर्डेड फॉर्म में देख रहे हैं, यदि आपको क्वेश्चन का आंसर आता है तो वीडियो को पॉज करेंगे और कमेंट बॉक्स में अपना आंसर जरूर करेंगे। ठीक है, और दोस्तों में शेयर तो ज़रूर करना भूलेंगे नहीं, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप सभी लोग लाइक करेंगे। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, यानी कि स्कर्वी। ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा, ध्यान रखेंगे, यानी कि स्कर्वी जो कि एक अभाव से होने वाला रोग है। ठीक है, ये किसके, किससे होता है? तो ये होता है स्कर्वी जो कि विटामिन सी की कमी से।
ठीक है, विटामिन सी की कमी से होता है। और विटामिन सी का, ठीक है, विटामिन सी का रासायनिक क्या, क्या नाम है, ठीक है, तो एस्कॉर्बिक अम्ल। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। थर्ड नंबर बताएंगे, मोतियाबिंद एक बीमारी है, बताएंगे, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, सभी लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर करेंगे। ठीक है, मोतियाबिंद एक बीमारी है, त्वचा संबंधी, फेफड़ों से संबंधित, यकृत से संबंधित या नेत्र से संबंधित। ठीक है, तो बताइए ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि नेत्र से संबंधित। ठीक है, यानी कि मोतियाबिंद एक बीमारी है तो जो कि नेत्र संबंधी रोग है या एक ऐसी अवस्था है जो कि नेत्र में दाब बढ़ाने से होता है। ठीक है, चलिए नेत्र में दाब बढ़ाने से होता है मोतियाबिंद। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। फोर्थ नंबर बताएंगे, नींद की बीमारी यानी कि स्लीपिंग सिकनेस किसकी वजह से होता है। ठीक है, स्लीपिंग सिकनेस किसकी वजह से होता है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी यानी कि ट्रिप्नोसोमा। ठीक है, ट्रिप्नोसोमा के द्वारा होता है नींद की बीमारी। ठीक है, यानी कि स्लीपिंग सिकनेस। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। ठीक है, आज का फिफ्थ नंबर, एड्स विषाणु विनाश करता है। ठीक है, एड्स विषाणु विनाश करता है, कौन सा विषाणु जो कि एड्स को विनाश करता है, सभी लोग बताइए फटाफट से बताएंगे। मोनोसाइट्स, ठीक है, न्यूट्रोसाइट, वेसोफिल्स या लिम्फोसाइट्स, किसका विनाश करता है एड्स विषाणु, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी कि लिम्फोसाइट्स का। ठीक है, लिम्फोसाइट्स का विनाश करता है एड्स विषाणु। ठीक है, एड्स प्रतिरक्षा विकार रोग है, यह एच आई वी यानी कि ह्यूमन इम्यूनो वायरस होता है, यानी कि एच आई वी ध्यान रखेंगे, एच आई वी, ठीक है, यानी कि ह्यूमन, ठीक है, इम्यूनो वायरस होता है। यह विषाणु शरीर में प्रवेश कर कोशिका में अनुवांशिक पदार्थ यानी कि आरएनए से डीएनए बनाता है। ठीक है, डीएनए ऐसे एंजाइम का निर्माण करते हैं जो कि लिम्फोसाइट को प्रभावित करते हैं। ठीक है, लिम्फोसाइट्स को प्रभावित करते हैं। ठीक है, क्लियर हो गया आप सभी को। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। सिक्स्थ नंबर बताएंगे, लॉक जॉ किसकी रोगजनित अवस्था है। लॉक जॉ किसकी रोगजनित अवस्था है, तो सभी लोग बता दीजिए। जो लोग भी वीडियो को, ठीक है, जिनको भी आंसर आता है तो आप लोग वीडियो को पॉज करेंगे और कमेंट बॉक्स में अपना आंसर करेंगे, फिर से वीडियो को स्टार्ट करेंगे। ठीक है, और ठीक है आगे कंटिन्यू रखेंगे। तो बताइए लॉक जॉ किसकी रोगजनित अवस्था है, तो ऑप्शन डी होगा यानी कि टिटनस। के टिटनस इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि लॉक जॉ का लक्षण है टिटनस। ठीक है, क्लोस्ट्रीडियम टेटनी नामक जीवाणु से होता है। किससे होता है? तो क्लोस्ट्रीडियम टेटनी नामक जीवाणु से होता है आपका टेटनस। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। ठीक है, सेवन नंबर बताएंगे, फाइलेरिया का संक्रमण किसके द्वारा होता है? सभी लोग बताएंगे किसके द्वारा होता है फाइलेरिया का संक्रमण। ठीक है, एडिज मच्छर के द्वारा, एनाफिलीज मच्छर के द्वारा या क्यूलेक्स मच्छर के द्वारा है। ऑप्शन डी हो जाएगा स्वाम्स मच्छर के द्वारा। तो बताइए, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, यानी कि क्यूलेक्स मच्छर के द्वारा। ठीक है, क्यूलेक्स मच्छर के द्वारा फाइलेरिया का संक्रमण होता है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखेंगे। आठवां नंबर प्रश्न होगा, पीलिया किस अंग में खराबी व विकार आने से होता है? सभी लोग बताएंगे जल्दी से, पीलिया रोग किस अंग में, ठीक है, खराबी व विकार आने से होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि यकृत। ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि यकृत, यानी कि पीलिया जो कि यकृत की बीमारी है जो बिलीरुबिन की अधिकता पर होता है। ठीक है, अधिकता पर त्वचा तथा नेत्र में पीलापन आ जाता है। बिलीरुबिन की उच्चता से रुधिर अपघटन, ठीक है, यकृत शोथ, ठीक है, अधितंतुरुजा और यकृत मृत्यु आदि होता है। ठीक है, तो पीलिया किसकी बीमारी है? ठीक है, तो यकृत, ठीक है, यकृत की खराबी के कारण होता है। चलिए नाइन्थ नंबर बताएंगे, सामान्य जुकाम किसकी वजह से होता है? सभी लोग बताएंगे सामान्यतः सामान्य जो जुकाम होता है किसकी वजह से होता है? तो ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन सी यानी कि विषाणु की वजह से। ध्यान रखेंगे, सामान्य जुकाम जो कि किसकी वजह से होता है? तो विषाणु की वजह से होता है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखेंगे, टेंथ नंबर बताएंगे, काला आजार रोग का वाहक है। ठीक है, बताएंगे काला आजार रोग का वाहक क्या है? फटाफट से आप लोग बताएंगे जल्दी से, काला आजार रोग का वाहक है। ठीक है, तो बताइए टेंथ का आंसर करिए, क्या हो जाएगा दसवें नंबर का? तो ऑप्शन डी हो जाएगा। ध्यान रखेंगे ऑप्शन डी यानी कि सैंड मक्खी, ऑप्शन डी हो जाएगा यानी कि सैंड मक्खी। ठीक है, ध्यान रखेंगे जो कि काला आजार रोग का वाहक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन होगा इलेवेंथ नंबर बताएंगे, निम्नलिखित में से कौन सा रोग जल जनित बीमारी है? कौन सा रोग जल जनित बीमारी है? मधुमेह, हैजा, छोटी माता या मलेरिया? तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ध्यान रखेंगे यानी कि हैजा। ठीक है, हैजा जो कि एक जल जनित बीमारी है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं, दाद यानी कि रिंग वार्म रोग किसके द्वारा फैलता है? तो बारहवें नंबर का आंसर कर दीजिए। ठीक है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट और आसान क्वेश्चन है, हलवा लेवल। ठीक है, बताइए सभी लोग जल्दी से, दाद रिंगवार्म रोग किसके द्वारा फैलता है? तो ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी कि कवक के द्वारा, ठीक है, कवक के द्वारा दाद या रिंगवार्म रोग फैलता है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। थर्टी नंबर बताएंगे, क्षय रोग किसके कारण होता है? ते, तेरहवें नंबर का आंसर करेंगे, क्षय रोग किसके कारण होता है? तो ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी कि माइक्रोबैक्टीरियम के कारण, ठीक है, माइक्रोबैक्टीरियम के कारण आपका होता है क्षय रोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, चौदहवां नंबर बताएंगे, गलसुआ या मम्स, ठीक है, एक विषाणु जनित रोग है जो किसके सूजन के लिए जिम्मेदार है? तो सभी लोग बताएंगे गलसुआ होता है, यानी कि मम्स, गलसुआ या मम्स एक जीवाणु जनित रोग है जो किसके सूजन के लिए जिम्मेदार है? तो बताइए सभी लोग जल्दी से किसके सूजन के लिए जिम्मेदार है? तो ऑप्शन ए हो जाएगा इसका राइट आंसर। ऑप्शन ए जिन्होंने भी दिया है उनका बिल्कुल सही है, यानी कि उपकर्ण ग्रंथि, ठीक है, गलसुआ यानी कि मम्स एक विषाणु जनित रोग है जो कि उपकर्ण ग्रंथि के सूजन के लिए जिम्मेदार है, ठीक है, यानी कि मम्स जो कि एक छुआछूत का बीमारी है जो कि विषाणुओं के द्वारा होता है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं, पंद्रहवां नंबर बताएंगे, निम्न में से कौन संक्रामक रोग है? ठीक है, बताएंगे निम्न में से कौन संक्रामक रोग है, फटाफट से बता दीजिए। मधुमेह, डिप्थीरिया, गठिया या कैंसर। तो ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि ध्यान रखेंगे क्या हो जाएगा, तो डिप्थीरिया, ठीक है, डिप्थीरिया जो कि एक संक्रामक रोग है, ठीक है। चलिए यह किससे होता है? तो होता है क्रिनेबैक्टीरियम, ठीक है, डिप्थेरी नामक जीवाणु से होता है, क्रिनेबैक्टीरियम डिप्थेरी नामक जीवाणु से होता है। यह गले में अवरोध उत्पन्न करता है, ठीक है, मायोकार्डिटिस, तंत्रिका कोशिकाओं में सूजन या वृक्क में सूजन तथा अत्यधिक रक्त इसकी जटिलता होती है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं, ठीक है, सिक्सटी नंबर बताइए, छोटी माता या स्मॉल पॉक्स किसके द्वारा होता है? सभी लोग बताएंगे स्मॉल पॉक्स यानी कि छोटी माता किसके द्वारा होता है? बताएंगे रुबैला विषाणु, वेरियोला जीवाणु या वेरिसेला विषाणु या ठीक है माए, ठीक है माइक्जो विषाणु। तो सभी लोग सोलहवें नंबर का आंसर करिए, तो ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि वेरियोला विषाणु के कारण होता है, ठीक है, वेरियोला विषाणु के कारण होता है छोटी माता या स्मॉल पॉक्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, बताएंगे टाइफाइड किसकी वजह से होता है? सभी लोग बताएंगे टाइफाइड किसकी वजह से होता है। बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, ठीक है, जो लोग भी, ठीक है, वीडियो को ऑफलाइन देख रहे हैं, ठीक है, तो यदि आपको क्वेश्चन का आंसर आता है तो वीडियो को पॉज करके कमेंट बॉक्स में आप अपना आंसर जरूर देंगे, ठीक है। और ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, यानी कि सेलमोनिला टाइफी, ठीक है, सेलमोनिला टाइफी यानी कि सेलमोनिला टाइफी की वजह से होता है टाइफाइड, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं और एटी नंबर बताएंगे, पित्त पी, ठीक सॉरी पीला ज्वर यानी कि येलो फीवर किसके द्वारा फैलता है, ठीक है, बताएंगे किसके द्वारा, ठीक है, एडीज मच्छर, एनाफिलीज मच्छर, घरेलू मच्छर या क्यूलेक्स मच्छर। तो सभी लोग बताएंगे अठारहवें नंबर का पीला ज्वर यानी कि येलो फीवर किसके द्वारा फैलता है। तो एक बार आंसर करेंगे, देखते हैं कितने लोगों का राइट आंसर आता है, जल्दी से बता दीजिए। और ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, ध्यान रखेंगे, यानी कि एडीज मच्छर के द्वारा, ठीक है। पीला ज्वर यानी कि येलो फीवर किसके द्वारा फैलता है, एडीज मच्छर के द्वारा फैलता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन होगा नाइनटीन नंबर बताएंगे, टिटनस किसके द्वारा फैलता है, ठीक है, उन, ठीक है, उन्नीस नंबर का बताएंगे सभी लोग जल्दी से, टिटनस किसके द्वारा फैलता है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, यानी कि कोलोस्ट्रीडियम, ठीक है, किसके द्वारा फैलता है, तो कोलोस्ट्रीडियम के द्वारा फैलता है, ठीक है। चलिए और आज का लास्ट क्वेश्चन होगा, एड्स क्या है, ठीक है, एड्स बताएंगे, जीवाणु जनित रोग है, विषाणु जनित रोग है, कवकीय रोग है या शैवाल जनित रोग है, ठीक है। तो सभी लोग बता दीजिए, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है, यानी कि विषाणु जनित रोग है, ठीक है। और सभी लोग कमेंट बॉक्स में एक बार बताएंगे कि एड्स किस विषाणु के द्वारा होता है, ठीक है, किस विषाणु के द्वारा होता है एड्स, ठीक है। और सभी लोग कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर कर देंगे कि कितना आपने सही किया हुआ है, ठीक है, कितना आपका सही हुआ है। और जो लोग भी अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को फटाफट से लाइक करेंगे। और यदि आपने वीडियो को शेयर नहीं किया है दोस्तों में तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, ठीक है। और डेली आपको रेगुलर बेसिस पे ज़्यादा से ज़्यादा आप सपोर्ट करेंगे तो रेगुलर बेसिस पे, ठीक है, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपको लेकर आऊँगा जो कि काफ़ी हेल्पफुल आपके लिए, आपके एग्जाम के लिए रहेंगे, ठीक है। तो एक बार सभी लोग जल्दी से, जो लोग भी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। और यदि आपने हमारा टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है, Telegram channel target with sir के नाम से है, तो सभी लोग ज्वाइन कर लेंगे, ठीक है। और यदि आपने हमारा एप्लीकेशन ऐप से नहीं ज्वाइन किया है तो टारगेट विद सर के नाम से ऐप है, तो उसको डाउनलोड करें, उसको रजिस्टर करें, काफ़ी उस पर, ठीक है, फ्री क्लासेस हैं, तो उसको आप लोग देखें, आप उसका फ़ायदा उठाएं, ठीक है। Thank you so much for watching, bye bye, take care.